सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। तो हम शुरू, जो हमने सीरीज़ शुरू की थी आपकी वोकैब डोज के नाम से, तो उसी में हम लेके चल रहे हैं आपको ANTONYM की ओर। वर्ड्स आपको सिखाना हमारा उद्देश्य है ताकि आप अच्छे अच्छे वर्ड्स लर्न कर सकें, याद कर सकें और वो वर्ड्स आपकी परीक्षा में हेल्प कर सकें। तो चलिए देखेंगे वर्ड्स। ANTONYM की सीरीज़ चल रही है वोकैब डोज के अंतर्गत। इसके बाद सिनोनिम है, वन वर्ड, वन वर्ड है, फ्रेजल है, ईडियम है, सब कवर होगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए वर्ड्स में पहला वर्ड्स है एंड है एब्रीविएट। एब्रीविएट है, इसका आपको ANTONYM बताना है। तो एब्रीविएट का अब ये, ये वर्ड जो है मिसस्पेल्ड में भी आ सकता है, तो इसको आप लिख के प्रैक्टिस कर भी कर लेंगे। A double B R E V I A T E, ठीक है। एब्रीविएट का मतलब होता है किसी चीज़ को संक्षिप्त करना या छोटा करना, लघु फॉर्म में लिखना, हम्म, कम करना, छोटा करना, संक्षिप्त करना, ये एब्रीविएट का अर्थ होता है। अब इसका अपोजिट की बात कर ली जाए ANTONYM की, तो इसका हो जाएगा भाई छोटा करना, संक्षिप्त करना, कम करना, इसका वॉल्यूम होगा विस्तार करना। तो विस्तार करना की क्या होगी? विस्तार करना की इंग्लिश होती है एक्सपैंड। एक्सपैंड फैलाना, विस्तार करना। तो ये चीज़ है एक्सपैंड। एब्रीविएट का क्या होगा? एक्सपैंड। इसी तरह से बार बार जैसे हम शब्द एक कई बार बोलते हैं, बताते हैं, एक शब्द के कई मतलब संक्षिप्त करना, छोटा करना, कम करना, इस सब बताते हैं ताकि आपको याद हो जाए, कोई दिमाग में तो आपके सेव रहे। हम्म, तो इस तरह से आप जितना प्रैक्टिस करेंगे वर्ड्स के लिए, और कोई ट्रिक नहीं है स्पेशल। हम्म, और नेमोनिक बना सकते हैं आप शॉर्ट फॉर्म इस वर्ड्स का को, वर्ड का कोई। अब है अगला एब्डिकेट। देखिए अगला एब्रीविएट के बाद है आपका एब्डिकेट। एब्डिकेट का मतलब होता है त्यागना, तजना, कोई चीज़ छोड़ देना। हाँ, स्वेच्छा से जब कोई चीज़ छोड़ दी जाती है ना, एक्चुअली में ये है, छोड़ने के तो बहुत मीनिंग होते हैं। स्वेच्छा से छोड़ना, कोई चीज़ जब हम स्वेच्छा से छोड़ते हैं तो उसके लिए प्रयोग होता है एब्डिकेट। हम्म, पद त्याग, जब और स्वेच्छा से छोड़ना किसी चीज़ को, जब हम कुछ किसी विशेष पद पर हों, सत्ता में हों, गद्दी छोड़ देना है, गद्दी, एब्डिकेट का मतलब हो जाएगा गद्दी, पद, सत्ता को स्वेच्छा से छोड़ देना। ठीक है, इससे भगवान रामचंद्र जी ने छोड़ दिया था अपना सिंहासन, तो उनके लिए एब्डिकेट आएगा। हम्म, रिनाउंस भी शब्द आता है, रिनाउंस। हम्म, तो एब्डिकेट ये वर्ड है, तो इसका आपको ANTONYM बताना है। तो इसका ANTONYM क्या होगा? छोड़ देना का, इसका होगा यूसर्प, यूसर्प भी होगा। इसका मतलब है किसी भी चीज़ को अन्यायपूर्वक ले लेना, अन्यायपूर्वक ले लेना, हम्म, ले लेना, यूसर्प, ठीक। यूसर्प का मतलब है अन्यायपूर्वक ले लेना, जैसे या आप कह सकते हो किसी चीज़ को छीन लेना, हाँ छीन लेना, ज़बरदस्ती ले लेना। अब एब्डिकेट का मतलब तो स्वेच्छा से त्याग देना, और यूसर्प, यूसर्प अब छीन लेना, अन्यायपूर्वक छीन लेना, या इसका अर्थ दबा लेना भी होता है, हड़प लेना जिसे कहते हैं, ये भी है हड़प लेना, ठीक। तो चलिए दो वर्ड हमने सीखे, एब्रीविएट और एब्रीविएट छोटा करना, एब्डिकेट त्यागना। यूसर्प भी एक देखिए एक और वर्ड हमने आपको बताया, यूसर्प छीन लेना, कब्जा कर लेना। एबॉलिश, एबॉलिश है ये तो सुना भी होगा आपने। एबॉलिश का मतलब होता है उन्मूलन करना। शुद्ध हिंदी की बात करें तो सती प्रथा का उन्मूलन किसने किया था? लॉर्ड विलियम, लॉर्ड बेंटिंक और राजा राम मोहन राय ने मिलके किया था, ठीक है। तो किसी भी चली आ रही परंपरा या प्रथा जो समाज के लिए ठीक नहीं है, हम्म, उसका, उसको एबॉलिश कर, कर दिया। एबॉलिश माने उन्मूलन कर दिया, उस प्रथा को हटा दिया, तो क्या हो जाएगा? एबॉलिश हो जाएगा। और देखिए इसके लिए एक और शब्द जो है आपका इराडिकेट होता है। इलिम इराडिकेट, इराडिकेट का मतलब ये हो, यही होता है कि उन्मूलन करना, हटा देना, समाप्त कर देना, हम्म, जड़ से उखाड़ देना। इराडिकेट क्या होगा? जड़ से उखाड़ देना, जड़ से समाप्त कर देना। हम्म, तो एबॉलिश भी आप ले सकते हैं, इराडिकेट भी ले सकते हैं। और एलिमिनेट माने होता है कम कर देना किसी चीज़ को, और डेमोलिश माने नष्ट करना। एस्टेब्लिश्ड, एबॉलिश का ANTONYMS की बात करें तो एबॉलिश का मतलब जहाँ हो जाएगा उन्मूलन करना, तो एस्टेब्लिश्ड माने होता है स्थापित करना, किसी भी संस्था को या किसी भी नींव डालना, शुरुआत करना, फाउंडेशन करना, ठीक है, इस्टेब्लिश हो जाएगा। चलिए अगला है क्या है, एबोमिन, एबोमिनेबल है। एबोमिनेबल इसको कैसे लर्न करें हम? एबोमिनेबल, एबोमिनेबल का मतलब होता है जो चीज़ घृणित हो, घृणा से भरी हुई हो, और है जो चीज़ घृणास्पद हो, एबोमिनेबल। मनहूस जिसे कहते हो, भद्दा, मनहूस, हम्म, भद्दा, तो घृणित हो, भद्दा हो, मनहूस हो, घृणास्पद हो, उसके लिए हमारे पास वर्ड क्या दिया है? एबोमिनेबल है। हम्म, अब एबोमिनेबल का अपोजिट हो जाएगा वो चीज़ जो रोचक हो, मनमोहक हो, मनभावन हो, मनोरम हो, और आकर्षक हो, आकर्षक, तो आकर्षक का मतलब क्या हो जाएगा? अट्रैक्टिव हो जाएगा। एबोमिनेबल, एबोमिनेबल को घृणास्पद, इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? अट्रैक्टिव। अगला है एब्रिज। एब्रिज है next word, abridge, A B R I D G E. Abridge का अर्थ क्या होता है? देखिए इससे पहले हमने आपको बताया था ना जो abbreviate, A double B R E V I A T E, कम करना, छोटा करना, एब्रिज का भी वही अर्थ है। क्या है? कम करना, छोटा करना, न्यून करना, लघु करना, ठीक। तो ये दोनों सिनोनिम है। अब एब्रीविएट और एब्रिज को कह सकते हैं सिनोनिम है। अब छोटा करना, कम करना, एब्रिज, हम्म। आप इसको याद करने के लिए ट्रिक भी कर सकते हैं कि ब्रिज को छोटा कर दो, हाँ, ब्रिज माने होता है ना पुल, पुल को छोटा कर दो, पुल को छोटा कर दो, ब्रिज को छोटा कर दो, हम्म। तो इस तरह से याद भी कर सकते हैं। एब्रिज, एब्रिज का क्या हो जाएगा? छोटा करना का क्या हो जाएगा? फैलाना, विस्तार करना, एक्सपेंड करना और स्ट्रेच होता है। हाँ? एब्रिज का अपोजिट ANTONYMS क्या होगा? स्ट्रेच। एब्रिज का स्ट्रेच होगा। अगला है, अगला है क्या? ये तो कुछ है ही नहीं। एबव क्या क्या हो जाएगा? बिलो, बिलो, एबव माने ऊपर, श्रेष्ठ, ऊंचा, इसका अपोजिट नीचे, नीचे की ओर, नीचा। एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट का अर्थ, एब्सोल्यूट मीन्स क्या होता है? एब्सोल्यूट का अर्थ होता है नित्य, शुद्ध, स्वतंत्र, स्वाधीन, स्वेच्छाचारी, स्वच्छंद और असीम। असीम होता है पूरा। तो जो चीज पूरी हो, जो चीज स्वतंत्र हो, इसका मीनिंग एब्सोल्यूट है, मतलब खुला हुआ है बिल्कुल मीनिंग। हम्म, हम्म। किसी सीमा में न बंधा हो जो चीज, उसको कहते हैं एब्सोल्यूट। जो चीज पूर्ण हो, आप इसको पूर्ण कर लें, पूर्ण कर लीजिए आप। हम्म। तो क्या हमने बताया, हमने आपको शुद्ध बताया, शुद्ध है मीनिंग इसकी, एब्सोल्यूट है, पूर्ण है, स्वतंत्र है, स्वाधीन है, स्वेच्छाचारी है, बहुत मीनिंग होते हैं एक शब्द के ना, तो आप इस तरह से याद कर सकते हैं। Absolute, its meaning is absolute, इसका जो अर्थ है वो पूरा है, शुद्ध है, अच्छा है, स्वेच्छाचारी है, किसी बंधन में नहीं बंधा है, स्वच्छंद है। तो एब्सोल्यूट को आप ले सकते हैं, क्या ले सकते हैं? एब्सोल्यूट को हमने ले लिया, क्या ले लिया हमने? ले लिया स्वच्छंद, हम्म, स्वाधीन, पूर्ण, पूर्ण ले लीजिए, पूर्ण समझ लीजिए। तो एब्सोल्यूट का क्या हो जाएगा अपोजिट? अपोजिट इसमें बताइए एब्सोल्यूट का। तो एब्सोल्यूट का मतलब हो जाएगा, का अपोजिट हो जाएगा आपका लिमिटेड, ये ANTONYMS. चूँकि ANTONYMS सीरीज चल रही है तो एब्सोल्यूट मतलब पूर्ण, लिमिटेड माने सीमित, जो चीज़ सीमित हो, सीमाबद्ध हो, जो चीज़ संकुचित हो, जो चीज़ परिमित हो, ये चीज़ है इसमें, ठीक। चलिए अगला क्या है?
अगला है एब्सटेन। एब्सटेन क्या है? एब्सटेन का मतलब होता है किसी चीज़ से परहेज करना, बचना, ठीक। तो परहेज, इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? परहेज करना, दूर रहना, इसका अपोजिट हो जाएगा किसी चीज़ के पीछे करना, परस्यू करना। परस्यू माने पीछा करना, लक्ष्य का पीछा करना, अपने लक्ष्य को परस्यू करिए, S P U P U R S U E, pursue means लक्ष्य का पीछा करना, लक्ष्य के पीछे जाना, एब्सटेन बचना। और क्या है? एब्सर्ड। एब्सर्ड का मतलब सब किताबों में छात्रों सब दिया हुआ ही है, लेकिन आपको कितना आता है ये महत्वपूर्ण है परीक्षा में। आपको कितने वर्ड आते हैं, सब दिया तो सब कुछ वही है, तो सब कुछ वही जो हम बता रहे हैं। एब्सर्ड मान लीजिए, एब्सर्ड ये जनरल वर्ड है, कोई बहुत हाई साउंडिंग वर्ड नहीं है, लेकिन ये वर्ड आपको सब पता होने चाहिए। एब्सर्ड का मतलब हो जाएगा जो चीज़ विवेकहीन हो। कितना एब्सर्ड है मतलब बुद्धि का इस्तेमाल करके कहीं नहीं गई है, तो एब्सर्ड हो जाएगा विवेकहीन है, बुद्धि विरुद्ध है। क्या है? बुद्धि विरुद्ध है, बुद्धि विरुद्ध है, विवेकहीन है, बुद्धि विरुद्ध है, अनगर्ली जिसे कहते हैं आप असंगत है, ठीक, असंगत है, बुद्धिमान और बुद्धि विरुद्ध है, विवेक शून्य है, अनगर्ल है, असंगत है, निरर्थक जिसे आप कह सकते हो, निरर्थक है, निरर्थक, उसका जो मीनिंग है अर्थक, जो उस बात करता है बिल्कुल अबसर्ड है, मतलब उस बातों कोई मतलब नहीं, बेतुका जिसे आप कह सकते हो ना, बेतुका, उसकी बातें बिल्कुल बेतुकी हैं, बिना बिना किसी मतलब की, बिना विवेक की हैं, बिना ये तरह से चीज़ें। एब्सर्ड का मतलब, मतलब आपको अभी इसका बनाना है अपोजिट, तो क्या होगा इसका अपोजिट? इसका अपोजिट होगा बुद्धिमानी से भरी हुई, सेंसिबल होगा। क्या होगा? सेंसिबल होगा, बुद्धिमानी से, S E N C I B L E, ठीक, समझदार, समझदारी से भरी हुई, एब्सर्ड का ये है। चलिए अगला देखें, एबंडेंस। एबंडेंस ये क्या है? एबंडेंस माने होता है अधिकता, मीडियम रेंज के वर्ड हैं ये, बहुत टफ नहीं है, ठीक, लेकिन एबंडेंस माने होता है अधिकता। अब अधिकता इसके लिए क्या हो जाएगा? अपोजिट इसका हो जाएगा स्कारसिटी। क्या हो, ये वर्ड हो सकता है ना आपका, scarcity of water, scar due to scarcity of fund, fund की कमी के कारण, S C A R C I T Y है, स्कारसिटी माने होता है कमी, हम्म, कमी के साथ आपका ऑफ प्रीपोजिशन लगता है। जैसे वांट माने भी कमी होता है, वांट ऑफ माने कमी होना, है ना, scarcity of, lack of, scarcity of, तो कमी, एबंडेंस की चीज़ की अधिकता है, स्कारसिटी माने कमी है। अगला क्या है? एसेंचुएट है, एसेंचुएट है, ये आता है, ये हाई साउंडिंग वर्ड है। आप ये बताइए कि ये वर्ड आपको आता है कि नहीं आता है। A double C E N T U A T E, हो सकता है इस मिसस्पेल्ड में भी दे दें ये वर्ड, कुछ मिसस्पेल्ड की भी सीरीज शुरू होगी सभी के लिए, ठीक। एसेंचुएट, एसेंचुएट क्या होगा इसका अर्थ और इसका अपोजिट ANTONYMS. एसेंचुएट होता है, देखिए जब कोई चीज़ को जोर दिया जाता है किसी चीज़ पे, किसी बात पे, किसी घटना पे, है ना, या किसी मैटर पे, तो उसको कहते हैं जोर देना। जोर देना हिंदी में कहेंगे, इंग्लिश में क्या कहेंगे, एसेंचुएट। और, और, और इसके लिए क्या होता है, अधिक सुस्पष्ट करना। क्या होगा, एसेंचुएट, एसेंचुएट, इसका क्या होगा, अधिक सुस्पष्ट करना। तो उसको क्या होगा, इसको कहेंगे, कहेंगे जोर देना, जोर देना, या आप कहेंगे अधिक सुस्पष्ट करना, किसी चीज़ को बताना जोर देकर, ठीक। तो अच्छा वर्ड है ये accentuate, A double C E N T U A T E. तो अगर विद्यार्थियों ये वर्ड ना याद हो तो आप इसको इस तरह से भी याद कर सकते हैं, थोड़ा ना टेक्निक के माध्यम से। टेक्निक चूँकि बहुत ज़्यादा टेक्निक हो जाती है, फिर टेक्निक वर्ड को याद करने के पश्चात फिर टेक्निक याद करनी पड़ती है, तो कोशिश करिए ऐसे ही याद लर्न हो जाए। At, at ten you ate, at ten you ate क्या है, ए एसेंचुएट को याद करना है कैसे, at ten you ate, at ten you ate. जब तुम दस साल के थे तो तुम हर चीज़ की जिद किया करते थे, छोटी सी बात को उससे जोड़ लीजिए, दस साल की उम्र में तुम हर चीज़ पे जोर देते थे, हर चीज़ की जिद करते थे, तो वही चीज़ है। किसी चीज़ को पाने के लिए बिल्कुल हठी हो जाते थे, तो एट टेन you eight मतलब जिद करते थे, जोर देते थे बहुत ज़्यादा, उसी चीज़ के लिए चिल्लाने लगते थे बार बार। तो एसेंचुएट ना याद हो तो accentuate at ten you ate, फिर से बता रहा हमने को, at ten you ate, at ten you, जब दस वर्ष के थे तुम तो हर चीज़ पे जोर देते थे, क्या होगा, एसेंचुएट, इंपॉर्टेंट वर्ड है ये एसेंचुएट। और इसका जो, इसका जो है ANTONYMS है वो भी इम्पोर्टेंट है। देखिए अब तक तो ऊपर के कुछ इजी वर्ड आए थे, लेकिन ये इंपॉर्टेंट वर्ड हैं और टफ भी हैं। डिस्पारेज है, D I S P A R A G E, ठीक, डिस्पारेज है। डिस्पारेज का क्या अर्थ होगा, डिस्पारेज का अर्थ देखिए डिस डिस्पारेज का अर्थ हो ये हो जाएगा कि तुच्छ समझना। जब जोर जोर देना, एसेंचुएट जब जोर देना, किसी चीज़ को स्पष्ट करना, तो इसका हो जाएगा तुच्छ तुच्छ समझना, हल्का करना, उपेक्षा करना, उपेक्षा करना, हल्का सम करना, हल्के में ले लेना, अपमानित करना, ये सब अर्थ हो जाएगा डिस्पारेज। निंदा करना, हाँ निंदा करना, तो ये है डिस्पारेज का मतलब। इंपॉर्टेंट वर्ड है, देख लीजिए डिस्पारेज। ठीक, डिस्पारेज क्या हो जाएगा? निंदा करना, तुच्छ समझना, उपेक्षा करना, अपमानित करना, ये वो ये ये डिस्पारेज का अर्थ हो जाएगा। हम्म। इस एज में आप इसको न याद हो तो इसको ऐसे लर्न कर सकते हैं आप, इस एज में सब उसकी निंदा निंदा करते हैं, हैं चूँकि अब ओल्ड हो गया तो इस एज में उसकी सब निंदा करते हैं। डिस्पारेज एज, इस एज में उसकी सब निंदा करना, अपमानित करना। तो दो वर्ड हमने आपको सिखाया, कौन से? एसेंचुएट है और डिस्पारेज है। Accentuate at ten you eight, दस वर्ष की उम्र में तुम जोर देते थे, जिद करते थे, हम्म, जोर देना, किसी बात को स्पष्ट रूप से कहना। और डिस्पारेज, इस एज में सब तो बुढ़ापा हो जाता है, सब अपमान अपमानित ही करा करते हैं, तो अच्छा समझते हैं सब, कोई पूछता नहीं है, तो क्या होगा? डिस्पारेज। चलिए विद्यार्थियों, दो शब्द और ये लर्न करेंगे हम लोग। एक्सीड, एक्सीड क्या होता है? एक्सीड, एक्सीड का मतलब होता है किसी चीज़ को मान लेना, किसी बात को स्वीकार करना। ठीक, तो क्या होगा? एक्सीड का मतलब किसी चीज़ को मान लेना, किसी बात को स्वीकार कर लेना, तो उसको कहेंगे हम accede, A double C E D E. सहमत होना, कार्यभार पद ग्रहण करना, हम्म, ये हो जाएगा सहमत होना। एक्सीड, किसी चीज़ से एग्री करना, एग्री का ये है synonym, A double C E D E. Accede का क्या हो जाएगा? एग्री, एग्री हो जाएगा, A G R double E, agree होना, सहमत होना। हम्म, तो अब इसका कैसे होगा? अपोजिट डिनाई हो जाएगा, इनकार करना। एक्सीड का क्या हो जाएगा? A double C E D E, इसका क्या होगा आपका? डिनाई, मना करना, मना करना। हम्म, चलिए एक वर्ड बता भी चुके हैं, एबंडेंस बताया था ना, एबंडेंस। वो abundance A N C E जिस शब्द के अंत में हो वो नाउन होता है। अब ये एबंडेंट है, अधिक, अधिकता, अधिक, आधिक्य, जिसे कहेंगे आधिक्य। अब ये क्या है? ये आपका एडजेक्टिव है, विशेषण है। इसके बाद क्या आएगा? इसके बाद नाउन आएगा हमेशा, ठीक। तो एबंडेंट, अब एबंडेंट का मतलब है अतिशय, पर्याप्त, प्रचुर।
विपुल, भरपूर, कोई चीज़ आपके पास भरपूर। I have abundant water, I have abundant money. तो मनी क्या है? नाउन है। इसकी विशेषता कौन बतला रहा है? एबंडेंट, भरपूर है मेरे पास, भरपूर पैसा है मेरे पास, भरपूर भोजन है मेरे पास, भरपूर सुकून है, ठीक है, इस तरह से। तो एबंडेंट, एबंडेंट हो ही चुका है। एबंडेंस इसका नाउन फॉर्म बताया था हमने, तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? इसका अपोजिट हो जाएगा आपका स्कार, स्कारसिटी बताया था ना, ये भी आप उसका आपका एडजेक्टिव, ये भी वर्ड है। चलिए और क्या है? एकस्टम्ड, ये भी इजी है बिल्कुल। एकस्टम्ड किसी चीज़ का आद, आदत होना, किसी चीज़ का आदी होना, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? इसका विलोम हो जाएगा आपका अनयूजुअल, हम्म, असामान्य, कोई चीज़ असामान्य हो। कस्टम माने जिस चीज़ की आप आदि पर पड़ चुके हो, आदत हो चुकी हो, तो आप अपोजिट हो जाएगा अनयूजुअल। अगला और लास्ट, लास्ट वर्ड है हमारा तो एक्नॉलेज। एक्नॉलेज का मतलब होता है किसी चीज़ को स्वीकार करना। आई एक्नॉलेज, मैं स्वीकार करता हूँ, मैं मानता हूँ, हम्म, मानना जिसे कहते हैं, स्वीकार करना, मानना, इसको कहेंगे हम एक्नॉलेज, ठीक। अंगीकार करना, आभार प्रकट करना किसी चीज़ को, तो ये चीज़ होता है एक्नॉलेज। हम्म, इसका अपोजिट क्या होगा? इसका अपोजिट हो जाएगा मानते हैं तो देना ही हो जाएगा, नहीं मानना, ठीक। तो चलिए एक बार क्विक हम रिवीजन कर लेते हैं वर्ड्स का, ठीक, ताकि आपको और अच्छे से लर्न हो जाए वर्ड। देखिए हमने वर्ड बताया आपको एब्रीविएट, अब्रीविएट का मतलब होता है छोटा करना, कम करना, और इसका विलोम आपको बताया आपको एक्सपेंड, विस्तार करना। एब्डिकेट आपको बताया, एब्डिकेट का मतलब होता है कि त्यागना, छोड़ना, स्वेच्छा से कोई पद को छोड़ देना। एबॉलिश, एबॉलिश का क्या मतलब है? एबॉलिश का मतलब है किसी प्रथा, परंपरा, कुप्रथा को समाप्त करना, जड़ से उन्मूलन। एबोमिनेबल, एबोमिनेबल मिनेबल मतलब घृणित, कोई चीज़ नफरत लायक हो। एब्रिज का मतलब ब्रिज माने छोटा करो, पुल को छोटा करो, मतलब संक्षिप्त करना, छोटा करना। और इसका एब्रीविएट का तो हमने आपको बताया ही है, एब्रिज, एब्रीविएट और एब्रिज दोनों एक ही है। एबव का मतलब होता है ऊपर, ठीक। एब्सोल्यूट का मतलब होता है जो चीज़ पूर्ण हो, जो चीज़ स्वतंत्र हो, जिस चीज़ का पूरा अर्थ निकलता हो, ठीक है, जो शुद्ध हो जो चीज़, ठीक। तो एब्सटेन, एब्सटेन का मतलब होता है क्या? नियंत्रित करना। और एब्सर्ड, एब्सर्ड का अर्थ होता है बेतुका, बिना कोई बात का। एबंडेंस, एबंडेंस का अर्थ होता है अधिकता। Accentuate, at ten you eight, तुम जोर देना किसी बात को, किसी चीज़ को स्पष्ट करना, सुस्पष्ट करना किसी चीज़ पे, पता ना, जोर देना है किसी चीज़। दस वर्ष की अवस्था में जब तुम थे तो जोर देते थे किसी चीज़ पर, जिद जिद करते थे। इसका डिस्पारेज बताया, डिस्पारेज अच्छा वर्ड है, हतोत्साहित करना, निराश करना। एक्सीड माने सहमत होना, एबंडेंट माने अधिक, एकस्टम माने आदत होना किसी चीज़ के, एक्नॉलेज माने किसी चीज़ को स्वीकार करना।
चलिए छात्रों, तो हमने आपको ये वर्ड बताए, आपके ANTONYMS की सीरीज चल रही है और इसमें हम वर्ड कवर कर रहे हैं अच्छे अच्छे, तो आपकी एग्ज़ाम्स में आएंगे, ठीक। तो कैसा लग रहा है हमारा ये प्रयास, आप कमेंट करके बताइए और अधिक से अधिक इसको हमारे वीडियो को शेयर करिए हम, ताकि आप ताकि जो स्टूडेंट्स हैं, हो सकता है आपके पास वीडियो पहुंचे, आपके लिए इम्पोर्टेंट ये ना हो ज़्यादा चीज़, ठीक है, लेकिन जो स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वर्ड्स बहुत काम आएंगे हैं। और वर्ड्स ही इंग्लिश है, अगर एक्चुअली में देखा जाए तो ये इंग्लिश की बैकबोन क्या है, हमसे अगर पूछा जाए कोई तो इंग्लिश की बैकबोन क्या है, तो हम ये कहेंगे वर्ड्स। जिसके वोकैब्स अच्छी हैं, इंग्लिश उसके हाथों में है। तो यही हम शुरू भी कर रहे हैं, कर रहे हैं हम वोकैब डोज के नाम से, ठीक, ANTONYMS चल रहा है। जिसके वोकैब फिर से मजबूत है उसकी इंग्लिश में कोई कुछ नहीं कर पाएगा। हम्म, रूल्स भी मालूम होंगे तो ठीक, मालूम तो हैं, लेकिन आपके वर्ड्स नहीं मजबूत हैं। चलिए फिर मिलेंगे अगली क्लास में और अच्छे अच्छे वर्ड्स के साथ। नमस्कार।